वोट टाइम आवे सरकार बारह हर नेता आगे आओ मार्क ने आगे माने यहाँ का थाने थारे ले रहा हमें। ई बैकड़ गया ई ले रखो आगे एक लाख डिया।
अच्छा अच्छा।
जमींदार ना आवे बटे कदी ने भेज देगा कदी ने भेज दिया और के कहा बताओ। नरमो मारो खत्म हो रही है सारो मुआवजो कोई then कौन लाग रही हो बीमा पहली कंपनी पैसा काट ले।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the ground network. मैं हूं आपके साथ विक्रम इंदौरा। आज मैं इस वक्त नाथुसरी चोपटा ब्लॉक के शेरपुरा और जोधका के बीच के खेतों में खड़ा हूं और आप ये देख सकते हो ये नरमा की फसल ये, और हम कह सकते हैं कि तकरीबन जो नरमा की फसल है पूर्ण रूप से ख़त्म हो चुकी है। तमाम किसान यहाँ पर एकत्रित हुए हैं और उनका कहना है कि जिस प्रकार उनकी फसल जो बर्बाद हुई है, सरकार उनकी फसल जो बर्बाद हुई है उनकी भरपाई के लिए उन्हें मुआवजा राशि दे। तमाम किसानों से हम बात करेंगे कि किस प्रकार नरमा की जो फसल है ये बर्बाद हुई है। हमारी टीम लगातार किसानों से संपर्क बनाए हुए हैं। किसान हितैषी मुद्दों को हम बड़ी बेबाकी से उठा रहे हैं ताकि जो सरकार है उस सरकार तक ये बात पहुंचे कि तमाम हम प्रदेश की बात करें, तकरीबन जो नरमा की फसल है वो पूर्ण रूप से ख़त्म हो चुकी है। इस बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए यहाँ पर किसान है। हाँ जी भाई साहब, क्या नाम है थारो?
नमस्कार शोभराज है जी।
शोभराज जी, जैसा कि हम देख पा रहे हैं नरमा की ये फसल है बर्बाद हो चुकी है।
सर मैं ये कहना चाहूँगा कि जो जैसे कि अभी आप आए हो, सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करूँगा भी आपने आके कम से कम इन किसान भाइयों के दर्द को सुनने की कोशिश ज़रूर की है।
जी। जी। जी।
समाधान के लिए ऐसे है कि इसमें हमने बीमा करवाया था, सोलह सौ पचास रुपये पर एकड़ के हिसाब से बीमा करवाया है।
जी।
सर मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, बीमे के भरपाई के लिए हम गए भाई, फसल का जो मुआवजा मिले हमें उसके लिए हम चोपटा तहसील में गए तो वहाँ हमें बोला गया कि सत्तर परसेंट खेत खराब होगा तब मिलेगा।
जी। जी।
मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जैसे कि आप भी देख पा रहे हो कि यहाँ नज़दीक में कोई भी एक किला दिखा दो जिसमें फसल बिल्कुल सही खड़ी है, एक किला दिखा दो, सिर्फ एक एकड़ आप दिखा सकते हो जिसमें फसल सही है।
जी। जी।
मैं गारंटी देता हूँ एक बूटा सही नहीं है इस खेत के अंदर, पूरे खेत में।
जी।
और ये गवर्नमेंट ऐसे कहती है कि सत्तर परसेंट खराब होगा तो ही मुआवजा मिलेगा।
जी।
सर मैं एक बात पूछना चाहूँगा भी अगर एक गाड़ी खराब होगी, एक्सीडेंट होगी, तो उसका एक गाड़ी का ही बीमा मिलना चाहिए। ये कोई ज़रूरी नहीं है सर कि सत्तर परसेंट खराब हो एरिया की गाड़ियाँ तभी बीमा मिले।
इनो दृश्य दिखा। जी।
दूसरी बात, हमारी सरकार ये कहती है कि अगर आपकी धुएं से कोई मतलब प्रदूषण होता है तो हमारी सरकार कहती है कि ये नेटवर्क से ऊपर से देखा जाता है।
जी।
अब वो नेटवर्क कहाँ गया सर, मैं ये पूछना चाहूँगा।
जी।
अब ये मतलब किसान की पूरी फसल बर्बाद हो चुकी है, आज वो सैटेलाइट कहाँ जा चुके हैं जो पहले ये कहते थे सैटेलाइट से धुआं हो रहा है ये पता चल जाता है, आज वो सैटेलाइट फेल हो गए हैं क्या?
जी।
मैं ये बात सरकार, हरियाणा सरकार से पूछना चाहूँगा।
जी।
दूसरी बात, हमारे हर किसान को ये बात का आते हैं, वो आश्वासन देते हैं हम किसान की सुनेंगे, मजदूर की सुनेंगे। आज वो नेता जो हमसे वोट मांगने आते हैं, वो एक भी नेता यानी है आके इसमें किसी नेता ने हमें ये नहीं कहा है कि हम आपको मुआवजा दिलाएंगे या कोई आपके प्रति कोई बात सुनेंगे।
जी।
आज किसी के पास जाओ वो अपनी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकता है।
जी।
मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगा कि खट्टर साहब, आपको पराली का धुआं जब हाथों हाथ दिख जाता है, नेटवर्क के आपके वो दिख लेता है, इंटरनेट कनेक्शन से आप देखते हो, सैटेलाइट से देखते हो, तो हमारी ये फसल बर्बाद क्यों नहीं दिखाई दे रही।
जी। जी।
दूसरी बात, आपने जब फसल बोई थी तब ये बोला था कि धान ना बो, आप धान बोने की बजाय नरमा बो।
जी।
हमने नरमा बो दिया, इसमें पानी का जल भराव हो गया, जल भराव से ये मतलब जड़ खत्म होगी, ऊपर से बरसात आने से और तेज आंधी तूफान आने से फसल गिर चुकी है।
जी।
जैसे कि मैं थोड़ा आगे आपको जाके दिखाऊंगा, दूसरे खेत में मेरे पूरी की पूरी फसल बर्बाद हो चुकी है, आप वहाँ जाकर देखना।
जी।
जो सात हज़ार रुपये प्रति एकड़, सरकार से हम ये मांग करेंगे, सबसे पहली मांग ये है कि मुआवजा तो पहले दो ही दो।
अब सरकार से क्या मांग करते हो आप? जी।
हमारी फसल बर्बाद हुई है, हमने बीमा करवाया, हमें संपूर्ण रूप से सौ परसेंट हमारी फसल बर्बाद हो चुकी है, जिसमें हमें हमारे बीज के पैसे भी नहीं मिल रहे।
जी। जी।
मैं सरकार से पहली मांग तो ये करूँगा आपके नेटवर्क के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से कि हमें सौ परसेंट मुआवजा दिया जाए।
जी।
दूसरी मैं सरकार से मांग करूँगा कि जो हमें ये बिट्टी बीज दिया गया था, ये ये बोल के दिया गया था कि इसमें कोई स्प्रे नहीं होगी, डबल बिट्टी है, इसमें एक या ज़्यादा से ज़्यादा दो स्प्रे होगी।
जी।
आज मैं उनके जो ये बीज के निर्माता कंपनियां हैं उनसे मैं एक बात पूछना चाहूँगा कि डबल बिट्टी के अंदर दो स्प्रे की बोल के हमें ये दिया गया था, ये बीज डबल बिट्टी है, इसमें दो स्प्रे से ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आज वो स्प्रे सात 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 दस दस स्प्रे कर रहे हैं हम, ये नहीं पता कि दस स्प्रे में काम चल जाएगा। हर किसान इसमें इतनी स्प्रे डाल रहा है, क्यों? आज ये बिट्टी कहाँ गई? ये हमें बीज के अंदर भी धोखा दिया जा रहा है बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ मिलकर।
जी।
आज जो हमारे बड़े अधिकारी हैं उनके पास जाके कहते हैं कि हमारी फसल का आके आप स्पेशल गिरदावरी करो, आके चेक करो। वो कहते हैं फार्म तब भरे जाएंगे जब सत्तर परसेंट आपकी एरिया की फसल खराब होगी। सर सत्तर परसेंट आज अगर आपकी बाइक एक्सीडेंट होती है तो आपकी बाइक का अगर बीमा करवाया तो आपको उसका मुआवजा मिलेगा। एक एकड़ में किसी की फसल बर्बाद हुई है उसको एक एकड़ का मुआवजा क्यों नहीं मिलता है? मैं सरकार से ये बात पूछना चाहूँगा। आपके चैनल के माध्यम से मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि जिन किसान भाइयों ने धान बिजाई की बजाय नरमा बिजाई, उसमें जल भराव के कारण कंप्लीट फसल खराब हो चुकी है, उनको मुआवजा क्यों नहीं दिया जा रहा?
जी। चलो भाई साहब हम आगे भी। हाँ जी।
हम सतपाल, गांव शेरपुरा।
अच्छा अच्छा अच्छा। थरी नरमा की फसल है पूर्ण रूप में बर्बाद हो चुकी है, कोई अधिकारी आयो?
हाँ जी, हाँ जी, कोई अधिकारी नहीं है हमारे पास, अभी तक कोई नहीं पहुंचा है।
अच्छा अच्छा
कोई अधिकारी आके माने यहाँ कौन पूछे है भाई नरमे की तारीख यहाँ फसल खराब हुई है, क्यों कर हुई है। माने सिर्फ कागजी कार्रवाई में घेर रखी है, पहले तो बीमा में घेर रखी और इब फार्म भरवाने लग रहे हमारे को
अच्छा,
भाई फसल पंजीकरण करो,
ना चाहे फसल पंजीकरण के सौ सारी खराब हो रही है मेरे तो,
कितनी की कितनी की बर्बाद होगी, क्या परसेंट?
सौ परसेंट खराब है।
सौ
देख लियो सारी खराब है, परसेंट परसेंट में जाना ही कोनी, सारी खत्म हो रही है हाल।
सारी खत्म हो रही है, कोई बची कोई नहीं।
हाँ सारी खत्म है, टोट, टोटली खत्म है।
बीमा कंपनियां क्या क्या है? बीमा कंपनियों।
बीमा कंपनी के क्या, बीमा कंपनी क्या माना के दियो फार्म ले के दियो, ओ फार्म भरा दियो, ओ कर दियो हाल।
अच्छा अच्छा,
भाई, भाई, एरिया को मैं तो एरिया को देखांगा, एरिया को कह दे को भी टाइम बीमो बीमो करियो भी टाइम एक यहाँ माने यहाँ कौन के भी एरिया को बीमो करा।
एक जना बोलो, सारा क्या बोलो भाई क्या
आज माने यहाँ के भी एरिया की फ़सल देखा, एरिया की के के फ़सल देखो हमारे एरिया एरिया में जो एक किलो ठीक है तो सारो एरिया ठीक है। एक किलो अगर जो एरिया का मान ठीक हो गया तो फिर वो सारो ठीक हो गयो।
अच्छा।
आ बात है भाई, अब एक किलो बीमो कराए तो किले के मुआवजा तो माने मिलना चाहिए।
हम्म हम्म।
मुआवजा टाइम बस नट जाए।
अच्छा अच्छा।
बीमा नट, बीमा कंपनी नट जी क्या कोई कागज़ कार्रवाई अड़ा दे क्या सरकार अल्लाह आऊँ गाँव करके टाल दे। जमींदार बोलो आदमी है, जमींदार ने की कह दियो चाहे वो भूल जाए बात है।
अच्छा।
हाँ।
जी क्या नाम बताओ जी?
हाँ भाई मेरा नाम बलवीर है।
अच्छा बलवीर जी, थारी कितनी की जो फसल है वह खराब होगी?
फसल तो आपने दिखने ला रही है जी मारी के हो गई सारे देश में ही हो रही है।
अच्छा।
वो तो देखियो एरियो थे को बाजरी है और है सब आंधी उड़े सब पड़ रही है मार के।
हम्म हम्म।
दरख्त तो डाला टूट गया तो नरमा के बचाओ।
अच्छा अच्छा।
अरे के यहाँ खाई रही है ना।
अच्छा।
आज यहाँ तो कोरोना ही आ गई हमारे लिए तो कोरोना ही आ रही है।
सरकार के मांग करो थे?
सरकार मांग आई है अभी क्यों हो तो माड़ो मोटो मुआवजो मुआवजो तो करे को सरकार तो ठीक है।
अच्छा, कोई अधिकारी कोई सुध लिए कोई?
कोई को नहीं आवे उरे।
अच्छा।
आवे के कहेंगे कागज़ लेके जाओ तो तू वो कौन करा के ले वो कौन कराए।
सरकार कोई नाराज़गी भी है के?
वोटा टाइम घनी आज सरकार ई बाबा जद बात लगे।
ई आगे संभालो नहीं
देखे।
अच्छा।
जी टाइम वोटर ही टाइम आवे सरकार बारह हर नेता आगे आओ मार्क ने आगे माने यहाँ का थाने थारे ले रहा हमें ई बैकड़ गया ई ले रखो आगे एक लाख डिया भाई एक तो आगे माने जी संतुष्टि तो करनी चाहिए, कोई संतुष्टि को नहीं जमींदार की।
हाँ। हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म।
जमींदार ना आवे बटे के दिन ने भेज देगा के दिन ने भेज दे और के कहाँ बताओ। नरमो मारो खत्म हो रही है सारो मुआवजो कोई then कौन लाग रही हो। बीमा पहली कंपनी पैसा काट ले चाहे बा मेरे रजामंद हार चाहे नया नया तो ही मारो बीमो कटे। जगह केसीसी बन रही है बिना पूछा बीमो कटे। सोलह सौ तीस रुपया बीमा कटन लाग रहा है बैंक में।
ठीक। तो ये थे हमारे साथ थे कुछ किसान जो कि अलग-अलग गांव के किसान थे। उन्होंने अपनी बात बताई कि बीमा जो कंपनी है वो बीमा तो कर देती है सोलह सौ, साढ़े सोलह सौ रुपये, साढ़े सोलह सौ रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से, लेकिन अब बीमा कंपनियों ने भी मुंह फेर लिया है। उनका कहना है कि जब बीमा कंपनियों को इस बारे में अवगत करवाया गया तो बीमा कंपनियों ने कहा कि ये प्राकृतिक आपदा नहीं है। अगर ये प्राकृतिक आपदा नहीं है तो क्या है? क्या ये विशेष जगह पर हुआ है? ये नरमा जो फसल है ये विशेष जगह पर नहीं हुआ। तकरीबन हम कह सकते हैं कि पूरे प्रदेश का जो नरमे की जो फसल है वो पूर्ण रूप से बर्बाद हो चुकी है। और यहाँ एक बात बताना और मैं चाहूँगा कि जो तमाम जो गोदी मीडिया है ऐसी कमरों में बैठ करके न्यूज़ कवर करता है, लेकिन किसानों की ऐसी दयनीय हालात में जाकर के कोई पड़ताल नहीं कर रहा कि आखिर उनका दर्द क्या है। किसान का दर्द यह है कि दिन रात एक कर कर किसान अपनी फसल को जोतता है, अनेक मुसीबतों का सामना करता है, रात को पानी लगाता है, बच्चों की तरह हम कह सकते हैं कि देखभाल करता है और कई दफ़ा टिड्डी दल जैसा सामना करते हुए उनकी फसल खराब हो जाती है, तो कई दफ़ा प्राकृतिक आपदा उन्हें घेर लेती है, जिस कारण हम देखते हैं कि कई दफ़ा और आत्महत्या भी कर लेता है। ऐसी तमाम घटनाएं हमें देश के कोने-कोने से मिलती है, जो देश के लिए बहुत ही हम कह सकते हैं विडंबना की बात है। ऐसी परिस्थिति में जहां किसान देश के लिए हरदम 24 घंटे अपनी कड़ी मेहनत के द्वारा जो देश के लिए अन्न उपज करता है, लेकिन उसी किसान की हालत सरकार है वो सुन नहीं पाती है। किसानों का यह भी कहना है कि तमाम नेता जिन्होंने अपना कीमती वोट देकर उनको संसद में भेजा, उनको हमने विधानसभा में भेजा, वो नेता भी हमसे दूरियां बना लेते हैं, इसके बाद हमारी कोई सुध नहीं लेता। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या हरियाणा सरकार, जो लगातार हम कवरेज दे रहे हैं, जिस प्रकार किसानों की फसल बर्बाद हो रही है, क्या हरियाणा सरकार इस फसल जो बर्बाद हुई है क्या इनकी भरपाई के लिए किसानों को मुआवजा दे पाएगी? ये तो खैर आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन एक बात तो तय है कि किसानों की मुश्किलें हैं वो लगातार बढ़ती हुई जा रही है। सहयोगी सुशील के साथ मैं विक्रम इंदौरा।